नमस्कार विद्यार्थियों, Gyanodya Academy Hanumangarh junction में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। आज आपके लिए लेके आया हूँ इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो हर प्रतियोगी परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। ये प्रश्न 200 प्रश्न है महत्वपूर्ण, लेकिन आज पहले 50 प्रश्न की बात करेंगे। तो आइए फटाफट से 50 प्रश्न की बात कर लेते हैं कि इसमें से कितने आपको आते हैं इतिहास, भारतीय इतिहास से संबंधित। प्रश्न नंबर एक, हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? A Dayaram Sahni, B Rakhaldas Banerjee, C M M Vaz और डी अन्य। देखिए हड़प्पा सभ्यता की जो खोज की थी वो किसने की थी? दयाराम साहनी ने की थी। आप ग्रीन कलर से लिखा हुआ आप देख सकते हैं। हड़प्पा की खोज किसने की थी? दयाराम साहनी ने की थी। वह शासक जिसने एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वारा शरीर त्याग दिया, वो कौन था? वो कौन सा शासक था जिसने जैन मुनि की तरह उपवास किया और शरीर त्याग दिया? बिंदुसार, अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य, अन्य। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो है चंद्रगुप्त मौर्य, क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म को अडॉप्ट कर लिया था और संलेखना विधि से, जिसमें कुछ भी खाते पीते नहीं है और अपना शरीर त्याग दिया था। प्रश्न नंबर तीन, तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे किसके मध्य लिया गया? देखिए तराइन के जो युद्ध है, प्रथम है, द्वितीय, तृतीय, तो तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में किसके मध्य लड़ा गया था? ए मोहम्मद गौरी और भीम, बी मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय, सी मोहम्मद गौरी और जयसिंह, डी मोहम्मद गौरी और अजयपाल। देखिए तराइन का जो प्रथम युद्ध था, तराइन का जो प्रथम युद्ध था यह लड़ा गया था मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय के बीच में। मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय के बीच में ये लड़ा गया था। बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किसने किया? वो कौन सा शासक था जिसने बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक करके स्वतंत्र किया? मुर्शिद कुली खान, शादत खान, सरफराज खान या अन्य? तो हमारा आंसर क्या है? मुर्शिद कुली खान। मुर्शिद कुली खान था जिन्होंने बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया था। प्रश्न नंबर पांच, विधवा पुनर्विवाह, विधवा पुनर्विवाह जो अधिनियम या कानून बना था वो कब बना था? देखिए विधवा पुनर्विवाह कानून अठारह सौ तिरपन ईस्वी, अठारह सौ छप्पन ईस्वी, अठारह सौ तिरसठ ईस्वी या अठारह सौ पैंसठ ईस्वी। तो विधवा पुनर्विवाह बना था अठारह सौ छप्पन ईस्वी में बना था और बनाने वाले थे ईश्वरचंद विद्यासागर ने बनवाया था। अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति कब अपनाई थी? 1877 ईस्वी के बाद, 1833 ईस्वी के बाद, अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी के बाद या सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी के बाद? देखिए अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति अपनाई थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद, यानी इसका आंसर होगा अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी के बाद में अपनाई थी। प्रश्न नंबर सात की बात करते हैं। देखिए प्रश्न नंबर सात, इंग्लैंड में गृह युद्ध कितने वर्षों तक चला था? चार वर्ष, सात वर्ष, दो वर्ष या दस वर्ष? देखिए, इंग्लैंड में जो गृह युद्ध चला था वो सात वर्ष तक चला था। कब तक चला था इंग्लैंड में गृह युद्ध? सात वर्ष तक चला था। आर्य भारत में कहाँ से आए थे? जो आर्य थे, यानी हम वैदिक सभ्यता में पढ़ते हैं कि इसके निर्माता आर्य थे, ये आर्य भारत में कहाँ से आए थे? पश्चिम एशिया से, पूर्व एशिया से, केंद्रीय एशिया से या फिर दक्षिण एशिया से? तो देखिए, जो आर्य है हमने पढ़ा है वो केंद्रीय एशिया या इसे मध्य एशिया भी कहते हैं। कहाँ से आए थे? केंद्रीय एशिया या मध्य एशिया से भारत में आए थे। किस अवधि में रामायण व महाभारत की रचना हुई? देखिए, रामायण और महाभारत की रचना जो भारत में हुई थी, ए सिंधु घाटी अवधि में, बी द्रविड़ अवधि में, सी वैदिक अवधि में और डी की बात करें तो आर्य अवधि में। देखिए, जो रामायण और महाभारत की जो रचना हुई थी वो आर्य अवधि में हुई थी, यानी कि जब लोग आर्य लोग यहाँ थे तब हुई थी। गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी? गुप्त समाज की स्थापना हर्षवर्धन, चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त और ब्रह्मगुप्त। देखिए, गुप्त समाज साम्राज्य की जो स्थापना की थी वो किसने की थी? चंद्रगुप्त ने की थी। पानीपत की दूसरी लड़ाई किन किन के बीच हुई? देखिए, पानीपत की तीन लड़ाई हुई है फेमस, और ये पूछ रहे हैं दूसरी लड़ाई किस किस के बीच में हुई? बेगम खान और हेमू, अकबर और मिर्जा हाकिम, अकबर और बेगम खान और अकबर और राणा प्रताप। तो देखिए, पानीपत की दूसरी लड़ाई जो है वो बेगम खान और हेमू के बीच में हुई थी। पानीपत की दूसरी लड़ाई जो कि पंद्रह सौ छप्पन में हुई थी। प्रश्न नंबर बारह की बात करते हैं। मोहम्मद गोरी कहाँ का शासक था? मोहम्मद गोरी कहाँ का शासक था? और देखिए, मोहम्मद गोरी कहाँ का शासक था? Option number A Afghanistan, B Iraq, C Persia और डी तुर्की। तो मोहम्मद गोरी जो है वो कहाँ का था? अफगानिस्तान का शासक था। प्रश्न नंबर तेरह, मस्तानी किस शासक की प्रेयसी थी? बाजीराव पेशवा, नाना साहब, साहू महाराज और शेरशाह सूरी। तो देखिए, जो मस्तानी थी वो बाजीराव पेशवा की प्रेयसी या प्रेमिका थी। बिहार प्रदेश को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम जीता था? यानी कौन सा वो मुस्लिम शासक था जिसने बिहार को सबसे पहले जीता? वह बाबर, खिलजी, तुगलक या चंगेज खां? और हमारा सही आंसर है वो है खिलजी। खिलजी ने सबसे पहले बिहार प्रदेश को जीता था। प्रश्न नंबर पंद्रह, मुगल में सर्वप्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपने कारखाने स्थापित किए? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत बार पूछा जाता है कि मुगल काल में सबसे पहले कारखाने अंग्रेजों ने कहाँ स्थापित किए थे? मद्रास, कलकत्ता, मुंबई या सूरत? और हमारा आंसर क्या है? सूरत में किए थे सबसे पहले। पहली सहायक संधि कौन सी थी? यानी कि अंग्रेजों से पहली पहली सहायक संधि किसने की थी? रुहेलखंड के लोगों ने, निजाम ने, अवध या झांसी ने? तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, निजाम को जो संधि थी वो निजाम की थी, जो हैदराबाद से हुई थी। प्रश्न नंबर सत्रह की बात कर लेते हैं। कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? देखिए, कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? मुत्तुस्वामी, दीक्षितर, त्यागराज, पुरंदरदास और स्वाति तिरुपाल। तो कर्नाटक संगीत का पितामह कहा जाता है पुरंदरदास को। किसके शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत में आया था? देखिए, भारत में जो चीनी यात्री आए थे प्राचीन भारत के समय में, उसमें ये कह रहा है सबसे पहले चीनी यात्री किसके शासनकाल में आया? समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, हर्षवर्धन या चंद्रगुप्त द्वितीय? तो देखिए किसके शासनकाल में आया था वो? वो आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के अंदर आया था। अब बात करते हैं प्रश्न नंबर उन्नीस की। तो देखिए, निम्नलिखित मुगल शासकों में से, निम्नलिखित मुगल शासकों में से किसे प्रिंस ऑफ बिल्डर्स के नाम से जाना जाता है? किसे प्रिंस ऑफ बिल्डर्स के नाम से जाना जाता है? तो देखिए आप देख सकते हैं अकबर, बाबर, शाहजहां या जहांगीर। तो किसे जाना जाता है? शाहजहां को जाना जाता है। क्यों? क्योंकि शाहजहां ने स्थापत्य कला में बहुत से स्मारकों का निर्माण करवाया था। अब बात करते हैं सिख समुदाय के, सिख समुदाय के अंतिम गुरु कौन थे? तो देखिए सिख समुदाय के अंतिम गुरु कौन थे? बहुत ही आसान सा प्रश्न है। गुरु अर्जुन देव, गुरु तेग बहादुर, गुरु गोविंद सिंह और इनमें से कोई नहीं। तो हमें आंसर पता है कौन थे? गुरु गोविंद सिंह थे अंतिम गुरु, यानी दसवें गुरु। कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ आरंभ हुआ था? राजस्थान, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक या पंजाब? तो कुचिपुड़ी कहाँ आरंभ हुआ? आंध्र प्रदेश के अंदर हुआ था। चित्रकला की गांधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था? देखिए चित्रकला में जो गांधार शैली आई थी उसका सूत्रपात कहाँ से शुरुआत मानी जाती है? शैव संप्रदाय से, महायान संप्रदाय से, हीन संप्रदाय से या इनमें से कोई नहीं? तो इसकी शुरुआत मानी जाती है चित्रकला की गांधार शैली का जो सूत्रपात है वो महायान संप्रदाय से माना जाता है। प्रश्न नंबर तेईस, ताजमहल की डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था? देखिए जब ताजमहल बना तो कह रहे ताजमहल की डिजाइन कौन से वास्तुकार ने तैयार की? स्माइल, उस्ताद ईसा, मोहम्मद हुसैन और शाह अब्बास। तो हमारा सही आंसर क्या है? उस्ताद ईसा ने ताजमहल की डिजाइन को तैयार किया था। बौद्धों में विश्वास के अनुसार गौतम बुद्ध का अगला अवतार किसे माना गया है? ये कह रहे हैं कि गौतम बुद्ध की मृत्यु के बाद, जब गौतम बुद्ध की मृत्यु हो गई थी तो गौतम बुद्ध की मृत्यु के बाद अगला अवतार किसे माना जाता है? कल्कि, अत्रेय, मैत्रेय या नागार्जुन। तो अगला अवतार किसको माना जाता है? आप देख सकते हैं अगला अवतार माना जाता है किसको? कल्कि को माना जाता है। ये था प्रश्न नंबर चौबीस। अब बात करते हैं प्रश्न नंबर पच्चीस की। सम्राट अकबर ने निम्न में से किस महल का निर्माण फतेहपुर सीकरी में करवाया था? मोती महल, हीरा महल, पंच महल या रंग महल? तो देखिए हमें पता है अकबर ने फतेहपुर सीकरी में किसका निर्माण करवाया था? पंच महल का निर्माण अकबर ने करवाया था। किसका निर्माण करवाया था अकबर ने? अकबर ने पंच महल का निर्माण करवाया था। कुतुब मीनार के पास स्थित लोह स्तंभ किस राजा ने बनाया? देखिए दिल्ली में कुतुब मीनार के पास जो लोह स्तंभ है, जो हमारे यहाँ आयरन का सबसे बड़ा अच्छा अद्भुत एग्जाम्पल है, उसका निर्माण किसने करवाया था? चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त या रामगुप्त? तो लोह स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? चंद्रगुप्त द्वितीय ने करवाया था। प्रश्न नंबर सत्ताईस की बात कर लेते हैं। स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस समाज की स्थापना की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस समाज की स्थापना की थी? ब्रह्म समाज, आर्य समाज, प्रार्थना समाज या दयानंद वैदिक समाज? तो देखिए, स्वामी दयानंद सरस्वती ने जो स्थापना की थी वो की थी आर्य समाज की। हमें पता है दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की और राजा राम मोहन रॉय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। प्रश्न नंबर अट्ठाईस, निम्न में से किसने इबादत खाना बनवाया? इबादत खाना किसने बनवाया था? अकबर ने, औरंगज़ेब ने, शाहजहां ने या जहांगीर ने? और यह इबादत खाना का निर्माण करवाया था अकबर ने करवाया था, धर्म की चर्चा करने के लिए। प्रश्न नंबर उनतीस, भारत की प्रथम महिला शासिका कौन थी? तो भारत की प्रथम महिला शासिका देखिए कौन थी? भारत की प्रथम महिला शासिका चांद बीबी, रजिया बेगम, रानी लक्ष्मीबाई या इनमें से कोई नहीं। तो भारत की प्रथम महिला शासिका जो थी वो कौन थी? रजिया बेगम या रजिया सुल्ताना थी, जो कि हम बलबन डायनेस्टी में पढ़ते हैं। टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? हैदराबाद, अहमदनगर, मैसूर या बीजापुर? तो देखिए टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? टीपू सुल्तान मैसूर का शासक था और टीपू सुल्तान के पिता हैदर अली थे। प्रश्न नंबर इकतीस की बात करते हैं अपने। देखिए प्रश्न नंबर इकतीस, भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? तो देखिए भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी की बात करें तो महमूद गजनवी, कुतुबुद्दीन ऐबक, महमूद बिन कासिम और मोहम्मद गोरी। तो हमारा आंसर क्या है? महमूद बिन कासिम था, जो कि प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी था। प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया कनिष्क के द्वारा, हर्ष के द्वारा, समुद्रगुप्त के द्वारा या चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। देखिए प्रथम अगर हम बात करें भारतीय साम्राज्य स्थापित किया था वो किसने किया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था। चंद्रगुप्त मौर्य ने घननंद यानी नंद वंश के अंतिम शासक घननंद को हराकर चाणक्य के दिशा निर्देश से चंद्रगुप्त मौर्य ने भारतीय साम्राज्य को स्थापित किया था। किसके समाधि के कारण नांदेड़ गुरुद्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता है? यानी नांदेड़ का जो गुरुद्वारा है वो किसकी समाधि के कारण पवित्र माना जाता है? गुरु अमरदास, गुरु अंगद, गुरु अर्जुन देव या गुरु गोविंद सिंह? तो हमारा जो सही आंसर है वो क्या है? गुरु गोविंद सिंह। गुरु गोविंद सिंह की समाधि के कारण नांदेड़ का गुरुद्वारा इतना प्रसिद्ध माना जाता है। विख्यात सोमनाथ मंदिर को किसने नष्ट किया था? सोमनाथ मंदिर जिसपे बहुत आक्रमण हुए, शिवजी का मंदिर है गुजरात में, उसे नष्ट किसने किया था? मोहम्मद बिन कासिम, कासिम, सुल्तान महमूद, कुतुबुद्दीन ऐबक और मोहम्मद गोरी। तो उसे नष्ट करने वाला कौन था? सुल्तान महमूद था। प्रश्न नंबर पैंतीस, निम्न में से कौन सा सबसे पुराना स्मारक है? देखिए कुतुब मीनार, ताजमहल, अजंता की गुफाएँ और खजुराहो में सबसे पुराना क्या है? अजंता की गुफाएँ हैं, जो कि जैन गुफाएँ हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा करते थे पशुपति शिव की, ब्रह्मा की, विष्णु की या इंद्र की। तो हमने सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ा है और मैंने इसमें वीडियो भी एक डाला है हड़प्पा का, और उसके बाद भी वीडियो और आएँगे जिसमें आप देख सकते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पशुपति शिव की पूजा करते थे।
प्रश्न नंबर सैंतीस, त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ है। देखिए त्रिपिटक जो है वो धार्मिक ग्रंथ किन के हैं? जैनों के, हिंदुओं के, मुसलमानों के, बौद्धों के। तो त्रिपिटक किसके हैं? बौद्धों के जो है धार्मिक ग्रंथ है। और आप ये देख सकते हैं कि तीन त्रिपिटक हैं। कितने हैं त्रिपिटक? तीन हैं, जिसमें से एक का नाम हम पढ़ते हैं विनय पिटक। कौन सा पिटक? विनय पिटक। दूसरा हम पढ़ते हैं सुत पिटक। कौन सा? सुत पिटक। और एक है अभिधम्म पिटक। कौन सा है? अभिधम्म पिटक है। जो विनय पिटक है इसे सबसे लघुतर माना गया है और सुत पिटक को सबसे वृहत्तम माना गया है। नेक्स्ट बात करते हैं प्रश्न नंबर अड़तीस, पानीपत की तृतीय लड़ाई कब हुई थी? पानीपत की तृतीय लड़ाई कब हुई थी? सत्रह सौ निन्यानवे, सत्रह सौ इकसठ, सत्रह सौ इकहत्तर या सत्रह सौ उनहत्तर? तो देखिए कब हुई थी? सत्रह सौ इकसठ के अंदर हुई थी। कब हुई थी? सत्रह सौ इकसठ के अंदर। हम देख सकते हैं पानीपत की तीसरी लड़ाई अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में हुई थी सत्रह सौ इकसठ में। प्रश्न नंबर उनचालीस, मुगल साम्राज्य की नींव, मुगल साम्राज्य की नींव किस लड़ाई के बाद मानी जाती है? पानीपत की प्रथम लड़ाई, पानीपत की द्वितीय लड़ाई, प्लासी की लड़ाई या बक्सर की लड़ाई? तो देखिए मुगल साम्राज्य की जो नींव रखी गई थी वो पानीपत की प्रथम लड़ाई से ही मान ली जाती है, जो कि पंद्रह सौ छप्पन में लड़ी गई थी। बाबर के आने से मुगल साम्राज्य की नींव भारत में मान ली जाती है। बात करते हैं प्रश्न नंबर चालीस और इकतालीस, मुगल वंश की स्थापना कब हुई थी? मुगल वंश की स्थापना कब हुई? चौदह सौ पचपन, सोलह सौ अट्ठासी, पंद्रह सौ छब्बीस और अठारह सौ बाईस। देखिए मुगल वंश की स्थापना पंद्रह सौ छब्बीस में हुई थी पानीपत के प्रथम युद्ध से, जो हमने अभी ऊपर पढ़ा है। पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस में ही हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी में। प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया? प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया? और देखिए बात करते हैं प्लासी का युद्ध तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन, छब्बीस जून सत्रह सौ छप्पन, तेईस जून सत्रह सौ उनसठ, सत्ताईस जून सत्रह सौ सत्तावन। प्लासी का जो प्रथम युद्ध है वो तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को लड़ा गया था। एक तरफ रॉबर्ट क्लाइव थे और दूसरी तरफ कौन थे? सिराजुद्दौला थे। प्रश्न नंबर बयालीस की बात कर लेते हैं। बक्सर का युद्ध कब आरंभ हुआ था? सत्रह सौ तिरासी, सत्रह सौ तिरसठ, सत्रह सौ तिरानवे या सत्रह सौ पंद्रह सौ तिरसठ में। तो देखिए बक्सर का युद्ध को हुआ था, बक्सर का जो युद्ध है वो सत्रह सौ तिरसठ में लड़ा गया था। वैसे तो बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में लड़ा गया था, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमारा आंसर है सत्रह सौ तिरसठ। प्रश्न नंबर तैंतालीस, दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? हुमायूं, अकबर, शाहजहां या शेरशाह? देखिए हमें पता है दिल्ली का लाल किला बनवाने वाले कौन थे? शाहजहां थे। शिवाजी के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता था? देखिए शिवाजी का जो एडमिनिस्ट्रेशन था, प्रशासन था, उसमें पेशवा किसे कहा जाता था? रक्षा मंत्री, धार्मिक मामलों के मंत्री, मुख्यमंत्री या न्याय मंत्री? तो किसे कहा जाता था? मुख्यमंत्री को कहा जाता था। प्रश्न नंबर पैंतालीस, भारत की प्रथम पूर्णतः रंगीन फिल्म कौन सी थी? प्रथम पूर्णतः रंगीन फिल्म पूछा इसने, रंगीन फिल्म नहीं। आन, राजा हरिश्चंद्र, आलम आरा या झांसी की रानी? तो प्रथम पूर्णतः रंगीन फिल्म कौन सी थी? झांसी की रानी थी। वियना सम्मेलन कब हुआ?
1915, 1820, 1815 या 1920। तो वियना सम्मेलन कब हुआ था? 1815 के अंदर वियना सम्मेलन हुआ था। कब हुआ था वियना सम्मेलन? वियना सम्मेलन हुआ था 1815 के अंदर। किस देश को यूरोप का मरीज कहा जाता है? यूरोप का मरीज किस देश को कहा जाता है? फ्रांस को, जर्मनी को, इटली को या तुर्की को? तो देखिए जो यूरोप का मरीज कहा जाता है वो तुर्की देश को कहा जाता है। जर्मनी का एकीकरण कब पूरा हुआ? अठारह सौ उनचास में, 1890 में या फिर 1871 में? चार ऑप्शन दिए हुए हैं देखिए, और या फिर हम बात करें 1870 में। जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था? जर्मनी का एकीकरण 1871 में हुआ था। प्रश्न नंबर उनचास, एक्ट ऑफ यूनियन किस वर्ष पारित किया गया? एक्ट ऑफ यूनियन 1699 यानी 1699 में, सत्रह सौ सत्तावन में, 1707 में, 1815 में। तो ये किस वर्ष किया गया था? ये किया गया था 1707 में किया गया था, एक्ट ऑफ यूनियन पारित किया गया था। बोल्शेविक क्रांति बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बोल्शेविक क्रांति कब हुई थी? 1935 में, 1917 में, 1899 में या 1950 में? तो बोल्शेविक क्रांति कब हुई थी? 1917 के अंदर बोल्शेविक क्रांति हुई थी। तो विद्यार्थियों ये 50 प्रश्न थे भारतीय इतिहास पे महत्वपूर्ण। कल के वीडियो में इक्यावन से 100 प्रश्न, 50 और प्रश्न इसी में, में से अपने बात करेंगे। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या इन्हें नोट भी कर सकते हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए, share कीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट कीजिए। और अगर कोई क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं या कोई भी मैटर पे चाहते हैं कि मैं टॉपिक पे वीडियो बनाऊं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।